तो गाइस सबसे पहले आप लोग यहां पर प्रूव देख लिए आप लोगों को यहां पर नोकिया2 का वाइफ़ाई दिख रहा है मेरे इस पोन में कनेक्ट है और इस पोन में देखिए उसका पासवड़ भी आप यहां पा शो हो रहा है वाइफ़ाई ने चूछे है और वा कि किसी भी Wi-Fi Network के password को आप लोग बहुत एजली जान सकते हैं कि उस Wi-Fi Network पर password कौन सा लगा हुँ है तो आप लोग इस वीडियो को छोड़ सकते हैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों का जो फ्रेंड है उसके फोन में जो Wi-Fi Network connect है उसके password को आप कैसे पता कर सकते हैं आप लोग के phone में अगर कोई wifi connect है जिसका आप लोग को password नहीं पता उसके password को आप लोग कैसे पता कर सकते हैं या आप लोग के आस पास कोई भी wifi network है उससे अगर आप लोग का कोई भी mobile phone connect है चाहे दोस्त का हो या किसी का भी mobile phone connect हो उस mobile phone ते कैसे पता लगा सकते हैं कि उस wifi network में कौन सा password set है उस password को कैसे जान सकते हैं तो चलिए दोस्तो आज के वीडियो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करते हैं वीडियो स्टार करें से पहले दूस्तों मैं आप लोगों को एक application के परहे में बताता हूं WhatsApp तो आप सभी लोग यूज करते होंगे same to same WhatsApp की feature वाली एक और application market में आच चुकी है जिसका नाम है Sagile Chat आप लोगों को side में screen recording देख लिए होगी बहुत ही ज्यादा easy interface के साथ है जैसे WhatsApp में आप लोग OTP और mobile number के साथ register करते हैं मैं भी इस application को यूज करना हूँ आप चाहे तो इसे play store से भी download कर सकते हैं या description box से भी download कर सकते हैं एक बार इस application को आप लोग पीछे वीडियो में बताया हुआ था कि अगर आप लोगों को किसी Wi-Fi network के password को पता करना है ना तो आप लोगों कोई phone उस Wi-Fi network से connect होना चाहिए य यह जो मेरा नीचे रेडमी का mobile लखा हुआ है ना इसमें इस Wi-Fi network का password पड़ा हुआ नहीं है तो अभी आप लोगों को मैं उस mobile से इस Realme 5S वाले password को पता करके दिखाऊंगा तो आप लोगों को अपना वाला phone ले लेना है जिसमें आप लोगों का Wi-Fi network connect है जिसका आप लोग Vape was connected दिख रहा है यहाँ ना उनस लिए ट्रीक और क्रेंगा तो अब लोगों को 34 को उपन हो चुका है जो Wi-Fi network मेरे में provide उप मेर Gibson Öра को रॉपन हो चुका है उसका helping लोगों को जिस mobile में password पता करना है ना वह mobile ले लेना है और आप लोगों को ये application download कर लेने हैं ये application का link मैं आप लोगों को description box में दे दुन आफ वहां से आप लोग इससे download कर लेज़ेगा इस application को open करना है जब आप first time open करेंगे तो अप लोग उसे permission को बोलेगे तो आप रहे पासवर्ड है अभी मैं आप लोगों को इस पर क्लिक करके दिखाता हूं इसको देर तक प्रेस करके मैं से कॉपी के ले रहा हूं तो यह देखिए कॉपी हो गया है अब मैं आप लोगों को इसमें करके दिखाता हूं तो देर तक जब इस पर आप प्रेस करके ओपन करें तो अभी देख सोना है तो तो स्येएं प्रोसेस। आप लोग को करना है। जैसे इसमें करा नहीं तो इसके से फिर्ट के दूशीड है। तो अभी आप लोग को क्या करना है में जिस पोन यह आप लोग पता करना की ऐसा में आप बहुत हो से न दॉपन पर"- matar तो यहां पर आप लोग को permissions allow करनी होंगी तो अभी आप लोग दे लिए यहां पर permission मांग रहा है यहां पर while using the time पर क्लिक करना है और जैसी आप लोग एक permission देंगे ना यहां पर direct QR code open हो जाएगा अब आप लोगों को यह जो मेरे रेडमी का फोन है ना माली जी यह रियल्मी में पता करना था तो जिसमें पता करना है उसमें इस application को download करना है और इस QR code को direct scan करना है जैसी आप scan करेंगे तो उस वाइफाय नेटवर्क का password साफ साफ दिख जागा चाहे कोई भी वा method है जिससे आप लोग किसी भी वाइफाय नेटवर्क के password को पता लगा सकते हैं बाकि आप लोगों के जितनी भी वीडियो आप लोग देखेंगे ना जितने भी आप लोग application यूज करेंगे ना सारी fakes होंगी तो इनको time-based मत करिएगा download करके या किसी भी फाल्तू वीडियो को देखके आप लोग वाइफाय के password को normally नहीं जान सकते सिर्फ एक यही method है जिससे आप लोग किसी वाइफाय नेटवर्क के password को पता कर सकते हैं क्योंकि आज के टाइम पर वाइफाय बहुत ज्यादा secure हो चुकि है I think आप सब लोगों के सारे doubts clear होगे और आप लोगों को य इस चैनल पर देखने को मिलेगी अगर आप लोगों का मेरी लिए कोई भी कुशन है ना तो आप लोग मुझे मेरे instagram account पर direct message कर सकते हैं मेरा instagram username मिश्टर फैदू0713 आप लोगों को link description box में मिल जाएगा वहां जाकि आप लोग मुझे follow कर लिजीगा वहां पर आप लोग जो को भी message करेंगे ना मैं आप लोगों को उसका reply करूंगा तो चलिए दोस्तों मिलते हम लोग अपनी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जहें